नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Smart Start में आप सभी का स्वागत है। चित्रवर्णनम और विषय है उपवन, गार्डन। तो बच्चों, ये है हमारा चित्र। ये चित्र है एक उपवन का। उपवन यानी गार्डन। गार्डन में कुछ बच्चे खेल रहे हैं। वो किसके साथ खेल रहे हैं? उनके पास एक फुटबॉल है और वो फुटबॉल के साथ खेल रहे हैं। गार्डन में हरियाली छाई हुई है, पेड़ों पर सुंदर सुंदर फूल खिले हुए हैं, चिड़िया चहक रही है, तितलियाँ खेल रही है और बहुत लुभावना वातावरण छाया हुआ है। तो इस चित्र का हमें चित्र वर्णन करना है। तो हमें जब वाक्य बनाने होते हैं, वो वाक्य मंजूषा में दिए हुए शब्दों के अनुसार बनाने होते हैं। तो मंजूषा को समझकर ही हम वाक्य बना सकते हैं। हमें मंजूषा समझ गई तो वाक्य बनाना आसान हो जाता है। तो आइए पहले मंजूषा को समझते हैं। तो मंजूषा में दिए गए शब्द है उड्डयंती यानी उड़ती, खगा यानी चिड़िया, पुष्पाणि यानी फूल, बालका यानी बच्चे, तित्तलिका यानी तितली, वृक्षा यानी झाड़ या पेड़, उपवनस्य यानी जंगल या बगीचा, कंदुकम यानी गेंद, मनोहरम यानी मनमोहक, भ्रमरा यानी भंवरा, क्रीडंती यानी खेलना, मनोरंजक यानी मनपसंद, धावंती यानी दौड़ना, सूर्य यानी सूरज, कुक्कुर यानी कुत्ता। चित्र वर्णन करते समय हम मंजूषा में दिए गए शब्दों का प्रयोग कर चार या पांच वाक्य बनाते हैं। चार या पांच वाक्य काफ़ी है। तो हमारा पहला वाक्य है इदम उपवनस्य चित्र अस्ति। ये चित्र उपवन का है, बागीचे का है। उपवने बालका कंदुकम क्रीडन्ति। उपवन में, बागीचे में बच्चे गेंद के साथ खेल रहे हैं। तीसरा वाक्य है उपवने खगा तित्तलिका च उडयन्ति। उस बागीचे में चिड़िया तितलियाँ इधर उधर उड़ रही है। चौथा वाक्य है उपवने एक कुक्कुर अस्ति। उस बागीचे में एक कुत्ता भी है। उपवनस्य शोभा मनोरंजक भवति। जो उपवन का वातावरण है वो मनमोहक है। तो ये थे हमारे वाक्य। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।